Hello friends, maximum indoor plant जो होते हैं हमारे काफ़ी महँगे होते हैं, मगर कभी उसमें कोई पेस्ट अटैक हो जाता है, जिसमें से एक है ये mealybugs. Mealybugs से छुटकारा कैसे पाया जाए फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हम यही शेयर करेंगे। वैसे तो ये किसी भी प्लांट पे लग जाते हैं और पूरे पौधे को ख़राब कर देते हैं। तो आज मैं दो मेथड शेयर करूंगी फ्रेंड्स। एक मेथड से तो हमें तुरंत रिजल्ट मिलता है, विद इन फोर मिनट के अंदर सारा mealybugs जो है ख़त्म हो जाते हैं। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर आप चैनल पर नए हैं तो वीडियो के नीचे सब्सक्राइब बटन पर क्लिक करें। फ्रेंड्स, सबसे पहले जानते हैं कि mealybugs क्या होती है और ये पौधे में लगने के इसके क्या कारण होते हैं। mealybugs जो है एक सफ़ेद रंग के छोटे-छोटे कीड़े होते हैं जो इंडोर आउटडोर किसी भी पौधे पर लग जाते हैं। mealybugs वैसे तो किसी भी टाइप्स के प्लांट हो, वो फ्रूट वाले हो या कोई फसल हो या सब्जियां हो, बहुत ही ईज़िली ये हमारे पूरे पौधे को धीरे-धीरे जो है ख़राब कर देते हैं, जिसकी वजह से जो है हमारा पौधा सूखने लगता है और टोटली वो मर जाता है। अगर इसका सही समय पे ट्रीटमेंट ना किया जाए तो हमारा पौधा पूरी तरह से ख़राब हो जाता है। अब बात करते हैं कि किस कारण से ये mealybugs हमारे पौधों में लगते हैं। mealybugs जो है ये नमी वाली जगह और गर्म इन्वायरमेंट में बहुत ही जल्दी से फैलने लगते हैं। यदि आपके पौधे में जो है अधिक पानी है या कंटिन्यू नमी बनी रहती है तो उसमें mealybugs लगने के ज़्यादा चांसेस होते हैं। एक कारण और होता है कि जब हमारे प्लांट की मिट्टी में प्लांट्स में नाइट्रोजन का लेवल ज़्यादा हो जाता है तो भी mealybugs लग जाते हैं। और एक रीज़न ये भी होता है फ्रेंड्स, कभी-कभी हमारे पौधों में चींटियाँ घर बना लेती हैं तो चींटियाँ भी इन्हें लेकर आती हैं। ये mealybugs जो है इनके जो शहद निकालते हैं ये लोग लिक्विड सब कुछ निकालते हैं जिसको कि चींटियाँ पीती हैं। तो ये भी एक कारण होता है कि हमारे प्लांट में चींटियों के कारण भी mealybugs लग जाते हैं। फ्रेंड्स, अब बात करते हैं कि mealybugs से छुटकारा कैसे पाएँ। वैसे तो ये जो है फ्रेंड्स, ये आप देख सकते हो यहाँ पे, ये मेरा सिंगोनियम का पौधा है और ये किसी भी प्लांट्स में बहुत ही ईजिली मैक्सिमम जो होता है ये गुड़हल पे बहुत ही ज़्यादा हमें देखने को मिलते हैं और उसमें से हमारा एक जेड प्लांट होता है उसमें भी बहुत ईजिली लग जाते हैं। और ये मेरा सिंगोनियम का पौधा है फ्रेंड्स, इसमें भी बहुत ज़्यादा mealybugs हो गए हैं, पूरे रूट्स तक, रूट्स तक तो नहीं स्टेम तक हो गए हैं। आप देख सकते हो यहाँ स्टेम में भी लगे हुए हैं और इसके लीव्स में भी चिपके हुए हैं। तो इसे निकालने के लिए फ्रेंड्स मैं आज बताती हूँ, एक सिंपल सा मेथड है फ्रेंड्स। इसके थ्रू अगर आप देखोगे तो विद इन फोर मिनट के अंदर जो है सारे mealybugs जो है गायब हो जाते हैं, मर जाते हैं और वो नीचे गिर जाते हैं। फ्रेंड्स, आप यहाँ पे देख सकते हो ये केरोसिन है जिसे कि हम मिट्टी के तेल भी बोलते हैं। हमें क्या करना है, एक आधा लीटर पानी लेना है। यहाँ पे मैंने ये एक लीटर का बॉटल है फ्रेंड्स, इसमें मैंने आधा लीटर पानी लिया है। आधे लीटर पानी में जो है हमें केवल जो मिट्टी का तेल है केवल फोर ड्रॉप डालना है, फोर ड्रॉप से ज़्यादा नहीं डालना है। केवल आप एक ड्रॉपर आता है इस तरीके का ड्रॉपर ले लीजिए और पानी में जो है हमें गिन कर केवल फोर ड्रॉप का ही यूज़ करना है। आप आप अगर ज़्यादा डालेंगे तो इससे जो है हमारा प्लांट ख़राब भी हो सकता है। तो आप ध्यान दीजिएगा कि केवल आधा लीटर पानी में हमें फोर ड्रॉप ही यूज़ करना है। आप चाहो तो पहले चेक कर सकते हैं कि एक लीव्स पे डाल के देखिए और एक दिन बाद देखिए कि हाँ लीव्स हमारा ड्राई नहीं हो रहा है, तब आप चाहो तो इसका यूज़ कर सकते हैं। और मैंने इसे ट्राई किया है फ्रेंड्स, बहुत ही अच्छा रिज़ल्ट मिलता है, कोई भी हमारा पैसा नहीं खर्च होता है। और इसे जो है मिलाकर अच्छे से सेक कर लेना है। सेक करने के बाद जो है इसे हमें बारह घंटे के लिए ऐसे ही रख देना है। इसका यूज़ हम जो है बारह घंटे के बाद ही करेंगे। आप चाहो तो इसमें थोड़ा सा लिक्विड सोप भी मिला सकते हैं, मैंने नहीं मिलाया है। बारह घंटे बाद जो है ये हमारा स्प्रे करने के लिए रेडी रहेगा। अगर आपको डर लगता है फ्रेंड्स कि मेरा प्लांट कहीं ख़राब ना ना हो जाए, पत्तियाँ जल ना जाए, तो जैसा मैंने बताया कि पहले आप एक प्लांट के मतलब लीफ से ट्राई करिए, उस पर स्प्रे करिए, फिर उसको छोड़ दीजिए। अगर वो आपका लीव नहीं जल रहा है तो इसका मतलब ये प्लांट पे हमारे डालने के लिए सेफ़ है। तो फ्रेंड्स यहाँ पे जो है आप देख सकते हो मेरे सिंगोनियम के मैक्सिमम लीव में लगे हुए हैं और धीरे धीरे ये स्टेम में भी मतलब लग चुके हैं। ये जो है सिंगोनियम का गोल्डन कलर का ये प्लांट है फ्रेंड्स। सिंगोनियम की कई सारी वैरायटी आती हैं। एक हमारा पिंक होता है, एक गोल्डन होता है, एक नॉर्मल होता है। तो ये जो है आज मैं इस पर स्प्रे करूँगी और मैं आपको इसका रिज़ल्ट दिखाती हूँ। तो 12 घंटे बाद इसको जो है हमें अच्छे से सेक कर लेना है और किसी भी स्प्रे बॉटल में भर लेना है। तो फ्रेंड्स अगर आपके पास गार्डन वाला स्प्रे बॉटल है तो और भी अच्छा है, मेरा ख़राब हो चुका था इसलिए मैंने सिंपल स्प्रे बॉटल लिया है। अगर गार्डन वाला स्प्रे बॉटल रहता तो उससे बहुत फोर्स के साथ जैसे स्प्रे होता है, तो मेरे पास नहीं है तो मैं सिंपल ही स्प्रे स्प्रेयर से मतलब स्प्रे करके दिखाऊंगी। तो यहाँ हमें क्या करना है, एक एक जहाँ जहाँ पे मिलीबग लगा है उस पर हर एक ब्रांच पे और जहाँ जहाँ लीव्स पे लगे हैं उनको मतलब अच्छे से स्प्रे करना है। बहुत ही अच्छे से स्प्रे करना है फ्रेंड्स, ताकि वो जो है उस पर हमें तुरंत रिजल्ट देखने को मिलेगा। तो इस तरीके से जो है एक एक लीव्स पे हमको स्प्रे करना है बहुत ही अच्छे से, और स्टेम पे भी जहाँ भी आपके पौधे पे लगे हैं वहाँ पे बहुत ही अच्छे से स्प्रे करिए और कुछ मिनट के लिए हमें स्प्रे करने के बाद जो है वेट करना है। विद इन फोर मिनट के अंदर ही जो है पूरे जो मिली बग से कुछ मिली बग तो थोड़े बहुत चिपके रह जाते हैं और थोड़े बहुत नीचे गिर जाते हैं। तो अगर आपके पास अच्छा इस स्प्रे बॉटल है तो उससे बहुत ही अच्छे से हो जाएगा। तो यहाँ पे मैं जो है इस तरीके से पूरे प्लांट्स में स्प्रे करूँगी। आप यहाँ पे देख सकते हो स्टेम में भी लगे हुए हैं, लीव्स में भी लगे हुए हैं। तो हमें सिंपली अच्छे से स्प्रे कर देना है।
और चार से पाँच मिनट के लिए वेट करेंगे। फ्रेंड्स, मैं यहाँ पे आपको एक दूसरा मेथड भी शेयर कर रही हूँ। अगर आपके पास केरोसिन ना हो तो आप एक और चीज़ का भी स्प्रे कर सकते हैं। उसमें से एक हमारा होता है नीम ऑयल। अक्सर हम गार्डनिंग करते हैं तो नीम ऑयल तो हमारे पास अक्सर होता है, तो जो है आप नीम ऑयल का भी स्प्रे तैयार कर सकते हैं। कोई भी केमिकल स्प्रे लेने से अच्छा है फ्रेंड्स, फ्री ऑफ कॉस्ट में आप इस टाइप के मतलब स्प्रे तैयार करिए और अपने प्लांट्स पे अप्लाई करिए। तो दूसरा मेथड ये है फ्रेंड्स कि आप जो है नीम ऑयल को ले सकते हैं। उसके लिए हमें क्या करना है, एक लीटर पानी में जो है हमें चार से पाँच एम एल जो है नीम ऑयल लेना है और उसे जो है वो अच्छे से उसमें मतलब सेक करना है। अगर अच्छे से सेक नहीं हो रहा है तो आप उसमें जो है थोड़ा सा लिक्विड सोप भी डाल सकते हैं। लिक्विड सोप डालने के बाद अच्छे से मिक्स करिए। पानी, एक लीटर पानी में जो है, मैं दोबारा से बता रही हूँ फ्रेंड्स, एक लीटर पानी में चार से पाँच एम एल जो है नीम ऑयल लीजिए और उसमें थोड़ा सा आधा छोटा चम्मच से कम जो है लिक्विड सोप डालिए और अच्छे से मिला लीजिए और उसे जो है अपने पौधे में स्प्रे करिए। उससे भी जो है हमें अच्छा रिजल्ट मिलता है फ्रेंड्स। मगर केरोसिन ऑयल से मैंने देखा है उससे थोड़ा और भी अच्छा मतलब रिज़ल्ट मिलता है। तो आपके पास केरोसिन नहीं है तो आप जो है नीम ऑयल का भी स्प्रे कर सकते हैं। एक बार करिए, फिर दो दिन बाद दोबारा करिए। अगर आपके प्लांट में ज़्यादा लगा है तो दो से तीन बार जो है उसका स्प्रे कर सकते हैं। उससे भी जो है हमारा प्लांट जो है मिलीबग से मतलब उससे छुटकारा मिल जाता है और हमारा प्लांट जो है ख़राब होने से बच जाता है। फ्रेंड्स, आप यहाँ पे देख सकते हो चार से पाँच मिनट बाद जो है बहुत सारे mealybugs यहाँ गिरे हुए हैं तो और कुछ मिट्टी में भी गिरे हुए हैं। इस तरीके से जो है अगर आप स्प्रे करेंगे तो हमारा ये पौधा मतलब सेफ रहेगा, मिलीबग से बच जाएगा, वरना नहीं तो धीरे धीरे जो है हमारा पूरा प्लांट ख़राब हो जाता है। अगर फ्रेंड्स आप देख सकते हो यहाँ पे मैंने एक कॉटन लिया है, तो सिंपली आप कोई भी कॉटन लीजिए और उसे गीला करके जो है अगर थोड़े थोड़े बहुत चिपके रह जाते हैं तो एक एक लीव्स को आप अच्छे से क्लीन कर सकते हो। थोड़ा सा तो मेहनत करना पड़ेगा फ्रेंड्स अगर अपने प्लांट को बचाना है तो। इस तरीके से आप कोई भी कॉटन लीजिए, वैसे तो सारा निकल चुका है फ्रेंड्स, इस टाइम में थोड़े बहुत रह जाते हैं अंदर तो आप दोबारा से एक बार अच्छे से स्प्रे कर सकते हैं, नहीं तो कॉटन लीजिए और कॉटन से सिंपली क्या करिए, आप यहाँ पे देख सकते हैं कभी-कभी क्या होता है कि सिंगोनियम की जो लीव्स होती हैं मुड़ी हुई रहती हैं, बैक साइड में पूरा मतलब उसका लीफ पूरी तरीके से खुला नहीं होता है तो उस पर हल्के फुल्के चिपके रह जाते हैं। तो सिंपली कोई भी कॉटन लीजिए और उसे जो है अपने लीव्स को उसे साफ़ कर दीजिए। इस तरीके से हम साफ़ कर देंगे तो थोड़ा बहुत रहेगा तो पूरा हमारा जो है वो क्लीन हो जाएगा। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं हमारा पूरी तरीके से ये साफ़ हो चुका है। थोड़े बहुत कहीं होंगे फ्रेंड्स तो उसे जो है हम किसी भी कॉटन या कॉटन कपड़े से भी गीला करके पोंछ सकते हैं। और सिंगोनियम के जो बहुत ज़्यादा ही हो गए हैं फ्रेंड्स, जब नए लीव्स निकलते हैं तो उस वो पूरे फोल्ड रहते हैं, तो फोल्ड के अंदर अच्छे से स्प्रे नहीं हो पाता है। तो आप ये काम भी कर सकते हो तो उसका थोड़ा सा मतलब लीव्स को खोलिए, आप यहाँ पे देख सकते हैं ये मुड़ा हुआ है, इसके अंदर भी मिलीबग लगे हुए हैं, तो उसको खोलने के बाद उस पर अच्छे से पोंछ लीजिए। कहने का मतलब यही है फ्रेंड्स कि थोड़ा सा एफर्ट करना पड़ेगा। पहले आप अच्छे से स्प्रे कर लीजिए, मैक्सिमम तो गिर ही जाते हैं, ख़त्म हो जाते हैं कुछ ही मिनटों में, और थोड़े बहुत जो रह जाते हैं तो आप उसे कॉटन से पोंछ दीजिए या अगले दिन अच्छे से पानी से स्प्रे कर दीजिए, तो सारे मिलीबग मतलब साफ़ हो जाएंगे। तो फ्रेंड्स यहाँ पे मैंने दोनों मेथड शेयर किया है फ्रेंड्स, और ये बहुत ही अच्छा होता है, इसका रिज़ल्ट बहुत अच्छा मिलता है, इंस्टेंट रिज़ल्ट देखने को मिलता है। तो आप इस तरीके से अपने पौधे को बचा सकते हैं। और फ्रेंड्स आप इसका स्प्रे जो है गुड़हल के पौधे पे भी कर सकते हैं और जेड प्लांट जो होता है जेड प्लांट पे भी लग जाते हैं। और अगर आपके किसी एक दो पौधे में किसी लीव्स में ज़्यादा लगे हैं तो आप उसको निकाल सकते हैं। मिलीबग जो होते हैं कभी-कभी बहुत ज़्यादा लग जाता है, कभी-कभी क्या होते हैं इनिशियल स्टेज पे कुछ ही स्टेम में होते हैं, तो आप उसको मतलब काट के निकाल दीजिए, वहाँ से उसकी प्रूनिंग कर दीजिए। कोई एक आध लीव्स में लगा है, अगर आपने ध्यान दिया पहले से ही तो उसको निकाल सकते हैं। यहाँ पे इसमें मैक्सिमम स्टेम में हो गया था फ्रेंड्स, और कई सारे लीव्स में लगे हुए थे, पूरे लीव्स तो हम निकाल नहीं पाएंगे, नहीं तो हमारा पूरा पौधा ही ख़राब हो जाएगा। तो इस तरीके से इनिशियल स्टेज पे है तो आप तुरंत मतलब उसका जो है वहाँ से स्टेम को कट कर दीजिए, नहीं तो लीव्स को हटा दीजिए। तो फ्रेंड्स आप यहाँ पे देख सकते हो सिंगोनियम की यहाँ पे मैंने एक और वैरायटी रखी है, आप चाहो तो इस पे भी स्प्रे कर सकते हो, नहीं तो आपके पास गुड़हल का पौधा है, गुड़हल में लगा है तो इस स्प्रे को जो है आप गुड़हल पे भी अप्लाई कर सकते हो। अगर आप गार्डनिंग करते हैं तो कुछ बातों का ध्यान हमेशा दिया करिए, जैसे कि अभी मैंने बताया कि अगर आपके प्लांट में किसी भी टाइप का पेस्ट अटैक हो गया है, उसमें से एक होता है मिलीबग, ये बहुत ही ख़राब होता है हमारे पौधे के लिए। अगर आपके किसी भी प्लांट में मिलीबग लगा है तो उसको जो है तुरंत अदर प्लांट से दूर रखिए, उसको एकदम अलग रखिए, नहीं तो वो क्या होता है कि धीरे धीरे वो जो है हमारे दूसरे पौधे में भी लग जाता है, तो दूसरा पौधा भी हमारा ख़राब हो जाता है। तो इसलिए जब भी आपके प्लांट में पेस्ट अटैक हो, mealy bug specially mealy bug लग जाए तो उस पॉट को आप एकदम दूर हटा दीजिए अपने बालकनी से। और दूसरा ये है फ्रेंड्स कि अगर आप किसी भी बताए हुए नुस्खे का मतलब इस्तेमाल कर रहे हैं अपने पौधे पे तो आप डायरेक्टली नहीं करें, मतलब पहले उसे एक लीफ से पत्ते पे ट्राई करके देखें, फिर आप दूसरे मतलब अगर आपका मतलब पौधा सेफ़ है तब मतलब आप उस पर पूरे प्लांट पे अप्लाई करिए। एक बार ऐसा ही हुआ था फ्रेंड्स, मैंने किसी के बताए हुए पे किया था तो जिसके कारण मेरा पूरा पौधा ख़राब हो गया। तो आज मैंने भी बताया फ्रेंड्स, अगर आपको लग रहा है कि हाँ ये सेफ़ नहीं है, माइंड में कुछ भी है आपका, तो पहले आप केवल एक लीफ पे करिए। अगर देखिए कि हाँ वो लीफ हमारा मतलब एक दिन या दो दिन बाद ख़राब नहीं हुआ, सूखा नहीं, तब आप अपने पौधे पूरे प्लांट पे इसे अप्लाई कर सकते हैं।
वैसे तो अगर हम अपने गार्डन में ऑर्गेनिक पेस्टिसाइड का यूज़ करते हैं तो उनसे हमारे प्लांट को नुकसान नहीं होता है। वहीं अगर केमिकल मतलब यूज़ करते हैं तो वो हमारे पौधों के लिए हार्मफुल हो सकता है। कभी-कभी होता है कि अगर ऑर्गेनिक भी है, बहुत क्वांटिटी में बहुत ज़्यादा मतलब हम गड़बड़ कर देंगे तो उससे हमारा प्लांट ख़राब हो सकता है। तो फ्रेंड्स, इससे रिलेटेड आपका कोई भी क्वेश्चन हो तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं, मैं पूरी कोशिश करूँगी रिप्लाई देने का। अगर आपको आज का वीडियो हेल्पफुल लगा तो ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें और हाँ, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। धन्यवाद।